संध्या अभी तैयार होकर घर से निकल ही रही थी कि उसकी सास शारदा जी ने टोक दिया, बहू कहाँ जा रही हो? संध्या ने बहुत विनम्रता से जवाब दिया, माँ जी, पापा की तबीयत बहुत खराब है, माँ बहुत घबरा रही हैं, उन्हें देखने जा रही हूँ। यह कहकर संध्या बिना जवाब का इंतजार किए घर से बाहर निकल गई। शारदा जी को उसका व्यवहार अच्छा नहीं लगा, लेकिन पिता की बीमारी की खबर सुनकर वे चुप रह गई। संध्या जल्दी से घर पहुंची तो देखा पापा का खांसी की वजह से बुरा हाल था। संध्या ने माँ से कहा, मैंने आपसे पहले ही कहा था कि पापा को किसी अच्छे डॉक्टर को दिखा लेते हैं, खांसी बढ़ती जा रही है, लेकिन आप दोनों किसी की सुनते ही नहीं हो। आप पापा को संभालो, मैं रिक्शा लेकर आती हूँ, हम बड़े हॉस्पिटल चलेंगे। संध्या पापा को लेकर हॉस्पिटल पहुंच गई। वहां डॉक्टर ने उन्हें एक इंजेक्शन लगा दिया जिससे उस उन्हें कुछ आराम मिला। डॉक्टर ने संध्या से कहा, देखो अभी तो हम इन्हें एडमिट कर रहे हैं, कल इनके सारे टेस्ट करेंगे, उसके बाद ही ठीक से इलाज शुरू होगा। संध्या पापा को एडमिट कराकर घर पहुंची तो उसके पति सुमित उसकी प्रतीक्षा कर रहे थे। सुमित ने जाते ही संध्या से पूछा, कैसे हैं पापा? तुम तो उन्हें देखने गई थी, कितनी देर लगा दी? तुम्हें पता है ना माँ से खाना नहीं बनता, आज सब भूखे बैठे हैं, कम से कम पापा की सोचती, अपने घर ही जाकर बैठ गई। यह सुनकर संध्या की आंखों से आंसू छलक उठे। उसने किसी तरह अपने आप को संभालते हुए कहा, पापा की तबीयत बहुत खराब थी, उन्हें हॉस्पिटल में एडमिट कराकर आ रही हूँ। आप सब बैठिए, मैं आप सबके लिए खाना बना देती हूँ। यह सुनकर सुमित का गुस्सा कुछ शांत हुआ। उसने कहा, नहीं रहने दो, खाना मैंने बाहर से ऑर्डर कर दिया है, तुम बस माँ के लिए दो रोटी सेक देना, वे बाहर का खाना नहीं खाती। तुम जाकर नहा लो, हॉस्पिटल से आई हो। संध्या को सुमित का उसकी केयर करना अच्छा लगा। वह जल्दी से नहाने चली गई। नहाकर उसने माँ जी के लिए खाना बना कर उन्हें परोस दिया। वह जल्दी जल्दी रोटी बना रही थी। उनका मन पाप उसका मन पापा की ओर लगा था, पता नहीं अब कैसे होंगे। वह फोन करना चाह रही थी। सब काम जल्दी से निपटा कर वह छत पर चली गई। वहां उसने माँ को फोन लगाया, माँ अब कैसी तबीयत है पापा की? माँ ने कहा, बेटा तेरे जाने के बाद तो इनकी तबीयत और बिगड़ गई थी, इनके खांसी के साथ खून भी आ रहा था। डॉक्टर ने तुरंत सारे टेस्ट कर लिए, सुबह तक रिपोर्ट आ जाएगी। मेरा मन बहुत घबरा रहा है, तू अभी आ सकती है क्या? संध्या ने कहा, ठीक है माँ, मैं आती हूँ। तभी माँ ने कहा, अरे मेरा दिमाग काम नहीं कर रहा, तू इतना इतनी रात को कैसे आएगी? तू सुबह आ जाना और एक काम कर देना, मेरे पास चेक बुक है, सुबह बीस हजार जमा करने हैं, तभी इलाज शुरू होगा। तू चे तू मेरे से चेक लेकर बैंक से पैसे निकाल कर यहाँ जमा करा देना। कुछ देर बात करके संध्या नीचे आई तो उसने देखा सब सोने जा चुके थे। वह रसोई में जाकर काम निपटाने लगी। आज उसे अपना बचपन याद आ रहा था। उसके पापा कहते थे, मेरा बेटा नहीं है तो क्या हुआ, बेटी है न, इसे मैं इस काबिल बनाऊंगा कि यही मेरा बेटा बनेगी। आज अपने आप को कितना लाचार मान रही थी, काश वह लड़का होती तो कम से कम इस समय अपने पापा का ख्याल तो रख सकती थी। किसी तरह काम निपटाकर वह सोने चली गई, लेकिन आंखों में नींद कहाँ थी। उसने देखा सुमित गहरी नींद में सो रहे थे। सुबह वह जल्दी उठ गई। सबके लिए नाश्ता बनाकर सुमित का लंच पैक करके वह निकलने के लिए तैयार हो रही थी। तभी उसने देखा कि उसकी अलमारी में बीस हजार रुपये पड़े हैं, जो सुमित ने परसों घर खर्च के लिए दिए थे। संध्या ने कुछ सोचकर पैसे पर्स में रख लिए और हॉस्पिटल पहुंच गई। वहां उसने पैसे जमा करा दिए। पापा के पास पहुंची तो देखा पापा कुछ ठीक लग रहे थे। वे संध्या को देखकर मुस्कुरा दिए। तभी माँ ने कहा, बेटा ये चेक ले और जाकर बैंक से पैसे निकाल कर जमा करा दे, तभी रिपोर्ट मिलेगी। संध्या ने कहा, माँ पैसे मैंने जमा करा दिए थे, अभी घर जाऊंगी तो बैंक से निकाल लूंगी, पापा का इलाज अभी शुरू हो जाएगा। यह सुनकर माँ ने कहा, अरे बेटा तूने यह क्या किया, तेरे ससुराल वालों को पता लगा तो न जाने तुझे कितना भला बुरा सुनाएंगे। संध्या बोली, माँ चिंता मत करो, मेरे पास घर खर्च के पैसे थे, अभी बैंक से निकाल कर वापस रख दूंगी। मुझे शाम को जाना है शॉपिंग करने सुमित के साथ। संध्या कुछ देर वहां रुककर चेक लेकर बैंक पहुंच गई। बाहर गार्ड से उसने पूछा, भैया आज बैंक बंद है क्या? गार्ड ने कहा, बहन जी आज दूसरा शनिवार है, कल इतवार है, अब तो बैंक सोमवार को ही खुलेगा। यह सुनकर संध्या के पैरों तले जमीन खिसक गई कि कहीं अगर सुमित को पता लग गया कि घर खर्च के पैसे पीहर दे आई तो उसका जीना मुश्किल हो जाएगा। वह डरती डरती घर पहुंची तो उसने देखा उसकी सास शारदा जी गुस्से में बैठी थी। शारदा जी बोली, बहू यह सब क्या है? रात को हमने बाहर का खाना खा लिया, सुबह से तुम फिर गायब हो। अगर दोनों टाइम बाहर का खाना खाएंगे तो हम सब बीमार पड़ जाएंगे। तुम क्या चाहती हो कि तुम्हारे सारे ससुराल वाले उसी हॉस्पिटल में एडमिट हो जाए जिसमें तुम्हारे पापा है। यह सुनकर संध्या रोने लगी, नहीं नहीं माँ जी ऐसा मत कहिए, मैं अभी खाना बना देती हूँ। कहकर संध्या तेजी से काम में लग गई। नहा धोकर फटाफट खाना बनाकर सास ससुर को खिला दिया। इधर उसे पापा की चिंता थी, उधर उसे सुमित के गुस्से का डर, जब उसे पता लगेगा कि घर खर्च के पैसे मैंने कहीं और खर्च कर दिए। शाम को सुमित ने आते ही शॉपिंग के लिए चलने को कहा तो संध्या ने उसे कमरे में ले जाकर सारी बात बता दी। यह सुनकर सुमित को बहुत गुस्सा आया। उसने कहा, यह अच्छा है, मैं इसीलिए बिना भाई की बहन से शादी नहीं करना चाहता था। आज वही हुआ जिसका डर था। मेरी कमाई अपने माता पिता पर लुटाती रहो। यह सुनकर संध्या के सब्र का बांध टूट गया। उसने कहा, मैंने सिर्फ एक दिन के लिए पैसे लिए हैं, सोमवार को वापस कर दूंगी। और रही बात बिना भाई की बहन से शादी करने की, तो वो तुम इसलिए की थी कि इकलौती बेटी की सारी जायदाद तुम्हें मिल सके।
आज मेरे पापा हॉस्पिटल में है, मैं डर डर कर उन्हें देखने जाती हूँ। घर आते ही सब मुझे उल्टा सीधा सुनाने लगते हैं, जैसे अपने पापा के पास जाकर मैंने कोई गुनाह कर दिया। मैं अभी अपनी माँ के पास जा रही हूँ, अपने पापा को मैं अकेला नहीं छोड़ सकती। सोमवार को तुम्हें तुम्हारे पैसे मिल जाएंगे। तब सुमित ने कहा, मैं भी देखता हूँ वे तुम्हें कब तक रखेंगे, अपने आप रोती हुई वापस आओगी। संध्या ने जवाब दिया, उसकी नौबत नहीं आएगी। मेरे पापा ने मुझे इतना काबिल बना दिया है कि मैं अपना और अपने माँ बाप का पालन पोषण अच्छे से कर सकूँ। यह कहकर संध्या एक बैग में कपड़े लगाकर पीहर की ओर चल दी। आज उसे ऐसा लग रहा है जैसे वह बेटी होने की कैद से आज़ाद होकर पापा का बेटा बन गई है। अब वह केवल अपने माँ पिताजी का सहारा बनेगी। अपने घर पहुंचकर उसने बैग रख दिया और सीधा हॉस्पिटल पहुंच गई। माँ के पूछने पर उसने कुछ नहीं बताया। उसने कहा, चिंता मत करो माँ, सुमित ने मुझे यहाँ रहकर पापा की देखभाल करने के लिए कहा है। यह सुनकर माँ बहुत खुश हुई। अगले दिन पापा की रिपोर्ट आ गई, इन्फेक्शन था। उसी समय उनका इलाज शुरू हो गया। सोमवार के दिन संध्या ने बीस हजार रुपये अपनी ससुराल भिजवा दिए। कुछ ही दिनों में उसके पापा ठीक हो गए। संध्या ने इसी बीच एक नौकरी ढूंढ ली थी। जब उसके पापा घर आए तो उसने आ, सारी बात उन्हें बतला दी। पापा ने कहा, बेटा हम अपना ध्यान रख लेंगे, तू सुमित से बात करके वापस लौट जा। संध्या बोली, पापा मैंने घर आपकी वजह से नहीं, अपने आत्मसम्मान के कारण छोड़ा है। अब मैं बेटा बनकर आपकी सेवा करूंगी, आप परेशान न हो। दोस्तों, आपका यह कहानी कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब।